नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अजय और आज हम लोग बात करने वाले हैं आपके पूछे गए कुछ सवालों के बारे में। और ये जो सवाल आप लोगों ने पूछे हैं, कौन कौन से हम लेने वाले हैं सवाल इस वीडियो में, वो हम लेंगे पिछले संडे की जिन वीडियो में जिन लोगों ने सवाल किए थे। बहुत सारे लोगों ने सवाल किए थे, उन सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। और उन सब में से काफ़ी सारे सवाल हम लोगों ने छाँटे हैं, बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग सवाल आप लोगों ने पूछे थे, तो उन सभी सवालों का आज हम लोग जवाब देने वाले हैं। और काफ़ी सारे सवाल हो सकता है मिस हो जाएँ, मतलब कोशिश जितनी हो सकती है मैं करूँगा इस वीडियो में शामिल करने की। तो अगर किसी का सवाल मिस हो जाता है तो इसी वीडियो के नीचे फिर से आप सवाल कर सकते हैं, नेक्स्ट वीडियो में उसको हम लोग फिर से शामिल करने की कोशिश करेंगे। तो यानी किसी के मन में कोई भी सवाल आ रहा हो तो इसी वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा, ताकि नेक्स्ट संडे की वीडियो में उसको हम लोग शामिल करें। और आज हम लोग स्टार्ट करते हैं जो सवाल पिछले संडे की वीडियो में लोगों ने पूछे थे। आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं आप लोगों के जो सवाल पूछे उन सब के बारे में। सबसे पहला जो सवाल है वो अनिल शर्मा का है और इनका कहना है स्टॉप लॉस हमें हमेशा बचा कर रख सकता है क्या? बिल्कुल 99.99% आपको बचा लेगा स्टॉप लॉस। और लेकिन आपकी जो एक्सचेंज यूज़ कर रहे हैं वो भी उस लेवल का होना चाहिए कि उसका जो स्टॉप लॉस अगर आपने लगाया तो उसका सॉफ्टवेयर और सारी चीज़ें काम करें। बाकी नॉर्मली एक्सचेंज काम करते हैं, एक्सचेंज का जो स्टॉप लॉस है वो काम करता है, 99% काम करता है, एक्यूरेसी रहती है उसकी। नेक्स्ट सवाल क्या है, नेचर is life ने, इनका कहना है भाई shiba नोबी shinja का फ्यूचर बताइए। देखिए इस समय ये meme coin के बारे में आप जानना चाहते हैं, सभी meme coin डंप हैं और ये वो समय चल रहा है meme coin के लिए। हम इस shinja के लिए नहीं, सभी meme coin होल्डर के लिए इसमें कवर कर देता हूँ कि देखिए ये वो समय चल रहा है कि इस समय सभी meme coin बहुत ज़्यादा डंप हैं और अगर आप इसको आने वाले 6-7 महीने बाद देखेंगे तो बहुत अच्छा आपको ग्रोथ दिखेगी। तो ये वो समय है जो meme coin या जो भी कॉइन है, meme coin को नहीं और भी कॉइन है, ये सब बाय करने का समय है। तो सभी कॉइन इस समय डंप हैं और उसके 2-4-6 महीने बाद अच्छा रिटर्न यही सारे कॉइन देंगे जो इस समय डंप दिख रहे हैं, चाहे वो shinja हो, चाहे वो baby doge हो, चाहे वो shiba हो, चाहे वो कोई भी meme coin हो या कोई भी फंडामेंटल कॉइन। और meme coin में जो भी पैसा अगर आप लोग लगाने का मन हो रहा है, बहुत थोड़ा सा लगाना है, सिर्फ अपने टोटल पोर्टफोलियो का 2 से 5% बस। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल ये क्रिप्टो तक इनका चैनल का नाम है। इनका कहना है कि 10 बार पूछ चुका हूँ, अब नहीं पूछूंगा। टैक्स बचाना है तो अगर हम दूसरी कंट्री में विड्रॉल कर सकते हैं तो टैक्स बचाना है दूसरी कंट्री में बिल्कुल विड्रॉल कर सकते हैं। आप डीसेंट्रलाइज एक्सचेंज पर रखिए। और वैसे मेरे हिसाब से जो लॉन्ग टर्म होल्डर हैं उनको ये सारी दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि आने वाले समय में ये जो टैक्स इंप्लीमेंट हुए हैं 30% ये रिड्यूस होंगे। तो अभी फ़िलहाल इसको आप होल्डिंग, लॉन्ग टर्म होल्डिंग के हिसाब से चलिए। उसके बाद नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है फारूक देसाई का कहना है बाइनेंस और रॉयल क्यू के रोबोट ट्रेडिंग का सच क्या है? वेरी गुड, बहुत अच्छा सवाल है, सभी लोग सुनिए। रॉयल क्यू के बारे में बात हो रही है यहाँ पर। देखिए रॉयल क्यू एक एक बॉट ट्रेडिंग का प्लेटफॉर्म है और वो बाइनेंस की API के थ्रू ट्रेडिंग करता है। मतलब बाइनेंस API का मतलब होता है बाइनेंस अथॉरिटी दे सकता है कि आपके अकाउंट की स्पॉट ट्रेडिंग के अंदर कोई भी बाय सेलिंग करे API के थ्रू, और वो कर सकता है रोबो रॉयल क्यू। तो उसमें समस्या क्या है? सब कुछ तो बहुत अच्छा है, अगर रोबो ट्रेडिंग करेगा वो एक्सपर्ट है हमसे और हमारे पास समय नहीं है, ऑटोमेटिक ट्रेडिंग कर रहा है। समस्या यहाँ पर ये है कि मार्जिन जो उसका है वो उतना ज़्यादा अच्छा सेटिस्फैक्ट्री नहीं है, जो उसका जो रिटर्न है, आउटपुट है वो उतना नहीं, क्योंकि ईयरली का जो चार्जेस है वो काफ़ी ज़्यादा है, इस वजह से वो अभी मतलब न्यूट्रल है। और रही बात स्कैम की, तो स्कैम इसलिए नहीं है, स्कैम की इसलिए नहीं क्योंकि वो जो ट्रेडिंग प्रोवाइड कराता है वो आपकी ऐप के अंदर है, विड्रॉल की परमिशन आपको नहीं देनी है और डिपॉजिट तो कोई मतलब ही नहीं, डिपॉजिट करेगा तो फ़ायदा है, तो विड्रॉल की परमिशन अगर हम नहीं देंगे तो ये बिल्कुल कोई टेंशन वाली चीज़ नहीं है। बाकी अभी हम ये कहेंगे कि इसका जो रिटर्न है, जो आउटपुट है वो अभी सेटिस्फैक्ट्री नहीं है और मोस्टली ये जिस तरीके से हम लोग एरर करते हैं, ह्यूमन एरर करते हैं कि हाई पे बाई कर लिया और बेच नहीं पाए, इस तरीके की मिस्टेक इसके साथ भी होती है। मतलब ये मत समझिए कि बोट का मतलब 100% एक्यूरेसी, बोट का मतलब बस ठीक ठाक है, उतना ज़्यादा अभी सक्सेसफुली ट्रेडिंग नहीं कर पाता वो। नेक्स्ट सवाल किया राकेश सुमन ने, इनका कहना है कि मैं सरकारी कर्मचारी हूँ सर, क्रिप्टो होल्डिंग या ट्रेडिंग करना मेरे लिए सही है या नहीं है? बिल्कुल सही है, उसमें कुछ ऐसा नहीं है। आप अपनी उस अमाउंट से ट्रेडिंग कीजिए जो कि आप खोने के लिए तैयार हो, क्योंकि क्रिप्टो मार्केट से रिलेटेड प्रोजेक्ट है और यहाँ पर फ़ायदा तो होता ही है, नुकसान भी होने की पूरी पूरी पॉसिबिलिटी होती है। तो जब कभी भी आप ट्रेडिंग स्टार्ट करेंगे आपको लॉस का सामना करना पड़ेगा और धीरे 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 जैसे जैसे आपकी प्रैक्टिस होगी प्रॉफिट भी बढ़ता जाएगा। तो स्टार्ट कर सकते हैं आप, अपना छोटे से अमाउंट से स्टार्ट कर सकते हैं, कोई टेंशन वाली चीज़ है नहीं, स्टार्ट कर सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट सवाल है देवराज का, इनका कहना है किसी भी कॉइन का फंडामेंटल कैसे जाने और क्वार्टर क्या होता है। क्वार्टर मतलब हर 3-3 महीने का, 3 महीना 3 महीना 3 महीना 3 महीना, 4 क्वार्टर मिला के एक साल होता है। उसके बाद आपने पूछा है कि कोई भी कॉइन स्ट्रांग है कैसे पता करें। तो देखिए अभी यहाँ जो स्क्रीन पर आप वेबसाइट देख रहे हैं इसका नाम है कॉइनगीको और इसमें जो भी रैंकिंग है, नंबर 1 रैंकिंग है बिटकॉइन की, नंबर 2 है इथेरियम की, नंबर 3 BNB की। उसके बाद जो जो कॉइन जैसे जैसे उसमें कैपिटल लगी है, मतलब मार्केट कैप, मतलब उसकी कितनी हैसियत है, कितनी औकात है, वो ये दिखा रहा है। बिटकॉइन नंबर 1 यानी पूरी जितनी भी क्रिप्टो में ट्रेडर है सबसे ज़्यादा बिटकॉइन पे पैसा लगाया है, उसी हिसाब से आप ये समझ सकते हैं कितना फंडामेंटल, कितना ज़्यादा लोगों ने इसको पसंद किया है, तो उसी हिसाब से इसकी रैंकिंग और इस हिसाब से आप भी डिसाइड कर सकते हैं, बिल्कुल टेंशन वाली चीज़ नहीं है। नेक्स्ट सवाल है रोहित भेजू का, इनका कहना है कि रोहित भेजू, मेरे ख्याल से लास्ट टाइम मैंने इनका सवाल लिया था। आपका सवाल है आपका क्रिप्टो में सबसे बड़ा लॉस कौन सा था? क्रिप्टो में सबसे बड़ा लॉस एक बार फ्यूचर ट्रेड में हुआ था, उस समय मार्केट एकदम से डंप हो गई थी तो एक लॉस हुआ था, बाकी ऐसा कोई लॉस वॉस सामने नहीं आया। लेकिन हाँ, उसी के जैसे ही डंप हुई उसके बाद फिर अप भी हुई तो खबर भी कर लिया था। उसके बाद नेक्स्ट सवाल है इन्वेस्ट Invest in new idea, इनका सवाल है, तो क्या shiba Inu fundamentally strong है? बिल्कुल फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि हाँ उसकी मार्केट कैप आप देखेंगे वो कभी कभी टॉप 9 टॉप 10 पर भी आ जाता है। तो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग इसलिए है क्योंकि उसमें बहुत सारा पैसा लगा हुआ है और अभी वो ठीक ठाक काम कर रहा है। नेक्स्ट सवाल है दीपक कुमार का, इनका कहना है कि सर फ्यूचर ट्रेड पर टैक्स कैसे लगेगा? फ्यूचर ट्रेड पर अभी कोई टैक्स का ऐसा इम्प्लीकेशन के लिए कोई भी गाइडलाइन नहीं आई है। अभी आप नॉर्मल स्पॉट ट्रेडिंग का ही टैक्स उसको समझिए। अभी जितनी भी गाइडलाइन है वो हम लोग को अप्रैल के बाद से देखने को मिलेंगी। नेक्स्ट सवाल क्या है कैप्टन सैम ने, इनका कहना है कि सर मैं ये 3 हफ्तों से सवाल कर रहा हूँ, शायद आपका ध्यान नहीं गया, इसके लिए सॉरी कैप्टन सैम गेमिंग। आपका पूछना ये है कि आप क्रिप्टो को कैसे अपने एक्सचेंज से हार्डवेयर वैलेट पर भेज सकते हैं और इसकी जो फ़ीस होती है क्या वो अफोर्डेबल होती है या ज़्यादा होती है? फ़ीस तो इथीरियम के अगर जो टोकन है उनमें बहुत ज़्यादा होगी, बाइनेंस के जो है उनमें कुछ कम होगी। और अभी आप हार्डवेयर वैलेट से बेस्ट ऑप्शन है कि सॉफ्टवेयर वैलेट यूज़ कीजिए अगर आपका पोर्टफोलियो कुछ लिमिटेड है। अगर अनलिमिटेड है, मतलब अगर 2 4 5 6 10 बिटकॉइन है तब आप हार्डवेयर में रखने के लिए सोचिए। अदरवाइज़ अपना ट्रस्ट वैलेट जो कि एक सॉफ्टवेयर वैलेट है वो भी इनफ है, वो भी आपको काफ़ी ज़्यादा सिक्योरिटी प्रोवाइड करा देगा। और जो चीज़ें, जो लैक, जो कमी आप लोगों को नज़र आ रही है वो सब ऐसा नहीं है, मतलब इतना इजीली ब्लॉक नहीं किया जा सकता, वो आराम से चलता रहेगा। अभी आप ट्रस्ट वैलेट को भी प्रेफर कर सकते हैं जो कि फ्री है। नेक्स्ट सवाल क्या है रेड फॉक्स ने, इनका कहना है कि I am Jitin Kumar, sir आपका क्रिप्टो करेंसी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन कहाँ से लेते हो? क्या आपके जैसा यूट्यूब चैनल मैं भी स्टार्ट कर सकता हूँ? क्रिप्टो की इन्फॉर्मेशन कैसे लेते हैं? तो देखिए, जब क्रिप्टो चैनल हमने स्टार्ट किया था उस समय मतलब जो यूट्यूब के चैनल hindi वाले हैं उनसे जानकारी उस समय, अभी तो बहुत सारे चैनल हो गए इन्फॉर्मेशन वाले, उस समय वो सारी डिटेल नहीं मिलती थी कि ट्रस्ट वैलेट क्या है, कैसे यूज़ करना है, मेटामास्क कैसे यूज़ करना है। उसके लिए हम लोग जाते थे इंटरनेशनल चैनल के पास, यानी इंग्लिश चैनल के पास, और किसी को इंग्लिश समझ में आती और किसी को नहीं आती। तो उस समय मुझे लगा कि यहाँ पर ये जो वैक्यूम क्रिएट हो रहा है hindi का और इंग्लिश का, वो मुझे फिल करना चाहिए। तो उस समय मैंने वो चीज़ की और लोगों के दिमाग में हिट करी, तो उस समय चैनल हिट हुआ। लेकिन आज के समय में कंपटीशन में देख रहा हूँ इस क्रिप्टो कम्युनिटी में बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। और रही बात जो डेटा कलेक्ट करने की, वो भी ईज़िली हो सकता है। तो अगर आपके पास कुछ एक्स्ट्रा टैलेंट है तो आप इसमें बिल्कुल आ सकते हैं। हार्ड वर्क तो है ही है, मतलब ऐसा लगता है कि वीडियो डाला 10 मिनट का और तैयार, लेकिन 10 मिनट की वीडियो के पीछे यकीन मानिए 6 घंटे की मेहनत होती है। एक एक वर्ड हम लोग का काउंट होता है, मतलब एक एक वर्ड का कीमत होता है उसको सर्च करने में, रिसर्च करने में। तो 10 मिनट की वीडियो में 6 घंटे का समय रिसर्च में लगता है कि ये सारा डेटा आया कहाँ से, और वो सब धीरे धीरे आप सीखेंगे। और कैरियर है, फ्यूचर है, बस आप ईमानदारी से अगर अपनी चीज़ें करेंगे तो। और हाँ, एक बात छूट गया, आपको इस चैनल को जो आप देख रहे हैं इसको प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, क्योंकि यही हम लोग के लिए इम्पॉर्टेंट है। तो आप अगर यूट्यूबर बनना चाहते हैं तो प्लीज़ सबको सब्सक्राइब भी करिए, और जो भी लोग देख रहे हैं उनमें से जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया वो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। नेक्स्ट सवाल की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। और नेक्स्ट सवाल है वरुण का, इनका कहना है किसी भी कॉइन का प्राइस डिमांड सप्लाई के ऊपर डिपेंड होता है, डिमांड एंड सप्लाई पर डिपेंड होता है उसका प्राइस, लेकिन BTC and other coin का प्राइस कैसे फ्लक्चुएट होता है? तो देखिए, जब कभी कोई न्यूज़ आती है कि रशिया ने कोई बड़ा बम छोड़ दिया, तो उस समय जो वेल्स लोग होते हैं वो Twitter पर ही बैठे होते हैं, फटाक से अपने 20 bitcoin, 50 bitcoin, 100 bitcoin sell कर देते, तो मार्केट डंप हो जाती है। और उसके बाद फिर जो बचे कुचे लोग, जो छोटे मोटे इन्वेस्टर हैं, वो सेल करते हैं कि और ज़्यादा ना डंप हो जाए, तो इस तरीके से होता है। और डिमांड सप्लाई का बस यही है कि जब सेल किया ना तो मार्केट में सप्लाई डिमांड कम है, सप्लाई ज़्यादा हो गई, तो इसलिए रेट कम हो जाता है। नेक्स्ट सवाल किया है मैक विश्वास, इनका कहना है आपने क्रिप्टो में इन्वेस्टमेंट कितने रुपए से स्टार्ट किया था? मैंने 2014 में ज़ेप्पे से स्टार्ट किया था, उस समय ज़ेप्पे ग्रीन कलर का था। उस समय मैंने 10,000 रुपये ऐड किया, बिटकॉइन ख़रीदा। उस समय बिटकॉइन काफ़ी ज़्यादा मिला था 10,000 रुपये का। लेकिन हाँ, 2 घंटे के बाद मुझे लगा कि यार ये सेफ़ है कि नहीं, उस समय की बात बता रहा हूँ, उस समय लगा सेफ़ है कि नहीं, विड्रॉल करके देखा, शाम तक विड्रॉल आ गया था। तो उसके बाद फिर बिलीव बढ़ा और धीरे धीरे इन्वेस्टमेंट बढ़ाया। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल किया जगदीश ने, कहना है कि सर अगर क्रिप्टो नहीं होता तो आप किस कंडीशन में होते, मीन्स कि आपके पास अभी जितना अमाउंट है उतना होता क्या या उससे कम होता? तो मैं जो अपनी प्रोफेशनल लाइफ स्टार्ट किया था जब हम इंटर में थे, तब से ही मतलब घर वालों का कोई प्रेशर नहीं था कि कमा के लाओ बेटा, घर से बिल्कुल ठीक ठाक था। लेकिन फिर भी मेरे दिमाग में ये सेट हो गया था कि नहीं, कुछ डिफरेंट करना है, कुछ कमाना है। तो उसके लिए हमने जॉब स्टार्ट कर दी थी और पहली जॉब हमारी थी रिलायंस के कस्टमर केयर में, और उस समय 35 यानी 3500 मिलता था। तो मतलब स्टार्टिंग काफ़ी स्टार्ट से ही कर दिया था। तो जब भी क्रिप्टो में ज्वाइन हुआ उससे पहले भी सारी चीज़ें जितनी भी वर्थ आसपास हमारे दिखती है, आप लोगों को थोड़ा बहुत ही दिखाता हूँ, ज़्यादा नहीं दिखाता हूँ, तो जितनी दिखती है उतनी ऑलरेडी थी। लेकिन हाँ, क्रिप्टो से एक बैकबोन तैयार हुई है। जैसे क्रिप्टो से हम आर्टिफिशियल चीज़ें जैसे मोबाइल, कार वगैरह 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 चीज़ें तो ऐड कर सकते थे अदर बिजनेस से, लेकिन हाँ क्रिप्टो से एक हमारी बैकबोन तैयार होती है। यानी कि जो भी लोग अभी क्रिप्टो को एज आ सब कुछ देख रहे हैं कि क्रिप्टो से हम सब कुछ सेट कर सकते हैं, बिल्कुल ठीक है, लेकिन उसके लिए आपको कुछ और भी बिजनेस करना पड़ेगा, और भी काम करना पड़ेगा, और भी जॉब करनी पड़ेगी। क्रिप्टो आपको एक सपोर्ट कर सकती है, क्रिप्टो या कोई भी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म आपको सपोर्ट कर सकता है। तो क्रिप्टो से हमको जो फ़ायदा मिला वो सिर्फ एक बैकबोन का मिला है, बाकी जितनी भी आसपास चीज़ें आपको थोड़ी बहुत नज़र आती हैं वो सब ऑलरेडी थी और ऑलरेडी हम जो बिजनेस हमारे चलते हैं उनसे ऑलरेडी हम करते रहते हैं। नेक्स्ट सवाल क्या है अहमार मुनीर ने, इनका कहना है कि sir many group on Telegram claim to give 20% interest और उनको देना है 1000 से 20,000 USDT, तो वो आपको एक फ़िक्स्ड इंटरेस्ट देंगे और मतलब एक कुछ CG miner करके वो माइनिंग करते हैं, उससे आपको माइनिंग करके रिवॉर्ड देंगे। तो क्या आपको ऐसा लगता है पॉसिबल है?
बिल्कुल नहीं, ज़ीरो, बिल्कुल बिल्कुल चांस नहीं है, किसी को भी नहीं देना है। अगर आपको ट्रेडिंग या कुछ भी करने का मन है, अपने एक्सचेंज में करिए। नुकसान करेंगे वो आपका होगा और फ़ायदा होगा तो भी आपका होगा। मतलब नुकसान करेंगे तो सीखेंगे, और इस तरह करेंगे ना तो सिर्फ और सिर्फ रोना है, रोना, और वो भी फिर कोई सुनने वाला भी नहीं है, क्योंकि क्रिप्टो में कोई रिकवरी होती नहीं है। नेक्स्ट सवाल किया रबीउल इस्लाम का, इनका कहना है कि हेलो ब्रदर, मैं बांग्लादेश से हूँ और अगर मैं 1000 रुपये का बिटकॉइन आज ख़रीदूँगा तो 2040 में क्या हाल होगा, क्या एनी एजम्पशन है? बिल्कुल एजम्पशन नहीं है, क्योंकि देखिए टेक्नोलॉजी समय समय पर चेंज भी होती है। तो आप सोचिए, लंबा सोचिए, लॉन्ग टर्म सोचिए, 5 साल तक सोचिए, उसके आगे का जब हम लोग 5 साल में पहुंचेंगे तब हम लोग को आइडिया होगा कि क्या होने वाला है। तो अभी 2040 मतलब अभी पूरा पूरा 18 साल बाकी है, अभी इतना लंबा नहीं सोचते भी, सिर्फ हाँ आने वाले 5 सालों तक का सोचिए। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल है अमित नाथ का, इनका कहना है कि भाई Q&A थोड़ा लंबा करो। दोस्त आज लंबा कर दिया आपके कहने पर, आपका सवाल भी ले लिया, आपका कहने पर Q&A भी लंबा कर दिया है। नेक्स्ट सवाल क्या है के राज पंडित ऑफिशियल ने, इनका कहना है कि भाई प्लीज़ टेक my question, भाई मैं क्रिप्टो में कैसे वर्क स्टार्ट करें, क्रिप्टो में कैसे वर्क स्टार्ट करें कि जैसे फ्यूचर में मैं मिलेनियर बन सकूं। तो फ्यूचर में मिलेनियर क्रिप्टो के से बन सकते हैं, और साथ साथ आपको कोई और भी बिजनेस स्टार्ट करना होगा, क्योंकि अगर आप सिर्फ क्रिप्टो पर डिपेंड हो जाएंगे तो आप ट्रेडिंग कर कर के ही फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे। तो इसलिए ऐसा है, इसको आप एक साइड में रखिए और दूसरी साइड में आपका बिजनेस हो, दोनों पैरेलल चलाइए, तो आप बिल्कुल कूल होकर अच्छे ठंडे दिमाग से दोनों चीज़ें मैनेज करेंगे, जिससे आप बहुत ज़्यादा खुश रहेंगे। और यही एक तरीका है जिस तरीके से हम लोग भी ट्रेडिंग करते हैं। पूरी तरह एक ही चीज़ पर अगर डिपेंड और एक ही तरफ फोकस करेंगे तो हमेशा फ्रस्ट्रेट रहेंगे। तो वो सारी चीज़ों से बचने के लिए मिलेनियर बनना है अच्छी बात है, लेकिन उसके साथ साथ और भी चीज़ें ऐड करिए अपनी लाइफ में। नेक्स्ट सवाल किया है अतानु मंडल, इनका कहना है bro you are great, my question is future, what is the future of Gala. Gala का फ्यूचर है, क्योंकि गाला अब तक जितना भी परफॉर्म किया है काफ़ी ज़्यादा लोगों ने इसमें रिटर्न पाया, मतलब सेकंड लार्जेस्ट रिटर्न वाला कॉइन बन चुका है। नंबर 1 भी है, नंबर 2 पर इसको रखते हैं क्योंकि shiba Inu number 1 है, नंबर 2 गाला ही है। तो गाला ने बहुत ज़्यादा रिटर्न दिया है, तो फ्यूचर में भी इससे काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्ट किया जा सकता है। नेक्स्ट सवाल की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल किया जतीन, इनका कहना है कि I am 17 years old and I am interesting in doing cryptocurrency, metaverse and NFT also. I choose this choosing this only as a only career in best decision or not. मतलब इसको सिर्फ क्रिप्टो को चुनना, अभी जैसे पिछले जवाब में मैंने दिया था, सिर्फ इसको अगर आप कैरियर के तौर पर अगर चुन रहे हैं तो मेरे ख्याल से ये डिसीजन बिल्कुल बेस्ट नहीं है। और जिस एज में आप हैं, आप एक टीनेजर हैं, तो यहाँ पर मेरे ख्याल से आपको पढ़ाई पर फोकस करना चाहिए। उसके साथ इसमें इंटरेस्ट लीजिए, अभी स्टार्टिंग से ही जब आप सीखेंगे तो और ज़्यादा इसमें आउटपुट और ज़्यादा तरकीब आप निकाल सकते हैं। तो आपको करना ये है कि अभी धीरे धीरे इंटरेस्ट लीजिए, लेकिन उसके साथ साथ पैरेलल और सारी चीज़ों में भी इंटरेस्ट लीजिए, तो वो आपके लिए फ्यूचर के लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। बाकी क्रिप्टो में जितना अर्ली आप इंटरेस्ट लेना स्टार्ट करेंगे वो अच्छी बात है, लेकिन as a full time career, as a मतलब टोटली इस पर डिपेंड हो जाना, ये बात गलत है। नेक्स्ट सवाल किया दिनेश पाल, इनका कहना है कि हेलो सर, अगर मैं कोई टोकन को बाय करके किसी डेड एड्रेस पर भेज देता हूं तो जो सप्लाई है वो सर्कुलेटिंग से कम होगी या टोटल सप्लाई से? तो ये जो कम होगी, ये जो मार्केट में सर्कुलेट है उससे कम कर रहे हैं, और किसी भी एड्रेस पर नहीं, एक डेड एड्रेस होता है, जब आप होल्डर में जाएंगे तो वहाँ पर जो भी कॉइन अगर बर्निंग करता है तो सबसे ऊपर डेड एड्रेस होता है, उस पर भेजेंगे तो उस पर जाएगा, अदरवाइज किसी और एड्रेस पर भेजेंगे तो आराम से उसको विड्रॉल किया जा सकता है। नेक्स्ट सवाल किया SK मारू ने, इनका कहना है कि सर क्रिप्टो करेंसी 2024 में क्या धमाका होगा? बिल्कुल होगा, ज़्यादा बड़ा धमाका होगा। लास्ट सवाल इस वीडियो का है, इनका कहना है विश्वजीत श्रीवास्तव का, बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग सवाल है और बहुत ज़्यादा क्यूट सवाल है। इनका कहना है कि अगर सारी की सारी सप्लाई बहुत सारे वेल मिलके खरीद लेते हैं किसी ऐसे कॉइन की जिसकी बहुत ज़्यादा सप्लाई है, तो फिर बर्निंग कैसे होगी? बिल्कुल सही सवाल है। देखिए दोस्त, अगर किसी टोकन की सप्लाई खरीदनी है, मुझे जैसे किसी टोकन की खरीदनी है, तो हम उतनी ही खरीद सकते हैं जितनी मार्केट में सर्कुलेट है। अगर किसी भी टोकन की सप्लाई सपोज 100 है, तो जो भी फाउंडर होते हैं उसकी सप्लाई सिर्फ 10 ही मार्केट में सर्कुलेट करते और धीरे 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 करते, तो कोई भी वेल कितना भी बड़ा हो वो तब तक नहीं बाय कर सकता जब तक मार्केट में सर्कुलेट ना हो। ठीक इसी तरह अगर बिटकॉइन इथेरियम की बात किया जाए तो वो भी उतना ही बाय किया जा सकता है जितना मार्केट में अवेलेबल है। जो माइन होना बाकी है वो माइन जब होगा तब होगा, अभी नहीं है मार्केट में। तो मतलब वैसा नहीं है कि कोई भी अपनी मर्जी से पूरा कॉइन खरीद लेगा, ऐसा नहीं है। तो दोस्तों ये थे आप सभी के सारे सवाल, मुझे बहुत पसंद आए आप सभी के सवाल, और बहुत सारे लोगों के सवाल हो सकता है छूट गए हों तो उन सबसे मैं माफ़ी मांगता हूं। और नेक्स्ट वीडियो में आप इसी वीडियो के नीचे सवाल कीजिए, नेक्स्ट संडे की वीडियो में इसको शामिल करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, स्कैमर से बच के रहिए, और सोशल मीडिया जो भी हमारे हैं उन सब का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ जाके प्लीज़ मुझे फॉलो कीजिए। Thank you so much video देखने के लिए।